विधवा बहु की तीन-तीन सास। <laughs> माँ आँखें खोलो, माँ आँखें खोलो। बाबा माँ को बोलो ना कि वो जाग जाएं।
<laughs> साक्षी बेटा, संभालो खुद को, तेरी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही।
नहीं नहीं बाबा नहीं, मेरी माँ मेरे हाथ पीले करवाए बिना नहीं जा सकती है। माँ, माँ उठो माँ, अभी दो दिन बाद आपकी बेटी की शादी है, आंखें खोलो माँ। शादी के घर में देखो तो जरा कैसा अपशगुन हुआ है, माँ ही मर गई, अब इस बेचारी को सीने से लगाकर इसका बाप ही विदा करेगा। ये कहाँ बेचारी है, मुझे तो लगता है ये लड़की ही अच्छा शगुन नहीं है, वरना किसके घर में ऐसा मंजर देखा गया है। हाँ हाँ सही कहा।
सभी बेचारी साक्षी के पीठ पीछे बातें बना रहे थे। दो दिनों में जिस घर से दुल्हन की डोली उठने वाली थी, आज वहीं से दुल्हन की मां की अर्थी चल रही थी। साक्षी ने अपनी मां को बहुत आवाजें लगाई, लेकिन उसकी मां गहरी नींद में सो चुकी थी। सभी रस्मों से साक्षी की मां का अंतिम संस्कार हुआ और शादी की डेट को आगे बढ़ा दिया गया। जब साक्षी को होश सा आ गया तब उसके बाप ने उसे विदा कर दिया।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया निरंजना जी, जो इतने बड़े हादसे के बाद भी आपने मेरी बच्ची को अपनाया, वरना ये जमाना तो न जाने क्या क्या बोलकर मेरी जान ले रहा था।
कैसी बातें कर रहे हो भाई साहब, ये जमाना तो बोलता ही है, लेकिन हमारे भी तो कुछ उसूल हैं। अपशगुनी कोई नहीं होता है, बस कभी-कभी नियति हमारे साथ खेल खेलती है। खैर जो भी हो, अब से आप अपनी बच्ची की जिम्मेदारी से आजाद हो जाइए, अब से ये हमारी बेटी है। चल साक्षी। हाँ सासू माँ। बाबा अपना ख्याल रखना, मुझे आपकी बहुत याद आएगी।
मुझे भी मेरी बच्ची, अपनी ससुराल में सभी का कहना मानना और एक अच्छी बहू की तरह रहना।
साक्षी के मां बाप ने उसे समझाते हुए उसके सिर पर अपना हाथ फेरा और उसे फिर विदा किया। साक्षी बहू बनकर अब तीन सास के ससुराल में आ चुकी थी।
अपनी बहू का गृह प्रवेश तो मैं करवाऊंगी, आ जा बहू अंदर आ जा।
दीपाली ने बड़े ही प्यार से अपनी बहू का गृह प्रवेश करवाया। साक्षी को उन तीनों सास के अंदर अपनी मां की झलक दिखाई दे रही थी, जिसकी वजह से उसकी आंखें भर आईं।
क्या हुआ बहू, तू रो क्यों रही है? हमसे कुछ गलती हुई है क्या? नहीं माँ जी, आपसे कोई गलती नहीं हुई है। मैं तो इस वजह से रो रही थी क्योंकि आप तीनों के अंदर मुझे मेरी माँ का अक्स नजर आ रहा था। हम तेरा दुख समझ सकते हैं, चल तू एक काम कर, जाकर आराम कर ले, बाकी की बातें और रस्में कल हो जाएंगी।
साक्षी अपने पति के साथ कमरे में चली गई, जहां उसने देखा कि उसकी सासू मां ने उसके लिए कंफर्टेबल कपड़ों का भी इंतजाम किया हुआ था।
क्या ये कपड़े मेरे लिए हैं?
हाँ, ये मां ने तुम्हारे लिए ही रखे थे। ये भारी भरकम कपड़े बहुत चुभते होंगे ना?
<laughs> इतने भी नहीं, चलिए मैं चेंज करके आती हूँ।
साक्षी ने कंफर्टेबल सा नाइट सूट पहन लिया, जिसके बाद वो दोनों सो गए। अगली सुबह साक्षी ने बड़े ही अच्छे से अपनी पहली रसोई की रस्म की और बाकी की रस्मों को भी निपटाया, जिससे उसे अपनी तीनों सासू माँ से काफ़ी अच्छा अच्छा नेक भी मिला।
ताईसा, ये इतना महँगा हार देने की क्या ज़रूरत थी? ये हार हमारा खानदानी हार है, ये घर की बड़ी बहू पर होता है। अब हमारा तो एक ही बच्चा है, तो ये हार अब से तेरी अमानत है। शुक्रिया माँ जी, मुझे इतना सम्मान देने के लिए। बहू देख, तू बात बात पर यूँ इमोशनल ना हुआ कर। चला बैठ, खाना खा हमारे साथ। वैसे तूने खाना तो बहुत ही अच्छा बनाया है।
तीनों सास ने मिलकर साक्षी को खाना खिलवाया। वैसे साक्षी की कोई नंद या देवर कोई नहीं था, लेकिन उसके सासू माँ से ही उनका दिल लगा रहता था। वो बहुत घुल मिलकर एक दूसरे के साथ रहती थी और ऐसे ही चलते हुए अब साक्षी माँ बनने वाली थी। तीनों सास ये जानकर बहुत खुश थी कि अब वो दादी बन जाएँगी।
देख बहू, मैं तो अपने होने वाले पोते या पोती के लिए अभी से ही ये स्वेटर बना रही हूँ। वैसे मैंने तो उसका नाम भी सोच लिया है, अगर लड़का हुआ तो राहुल, लड़की हुई तो पिंकी। <laughs> बहुत ही प्यारे नाम है ताईसा। बहू वरुण कहाँ है? ताईसा वो तो ऑफ़िस गए हुए हैं। क्यों, क्या हुआ? उसको बोल कि आते वक्त थोड़े से बादाम और काजू लेकर आए। किसके लिए लेकिन? अरे पगली तेरे लिए, इस हालत में खाना पीना ही ज़रूरी है। ला मुझे फ़ोन दे, मैं वरुण को बोलती हूँ।
मेघा ने साक्षी से फ़ोन लिया और वरुण को फ़ोन मिलाना शुरू कर दिया, लेकिन
अरे ये वरुण फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा है? हो सकता है वो अभी किसी काम में लगे हुए हों। हाँ शायद।
मेघा और साक्षी एक तरफ़ ऐसा सोच ही रही थी तो वहीं दूसरी तरफ़।
अरे भाइयों, जरा जल्दी से इस बेचारे को हॉस्पिटल लेकर चलो।
अरे हाँ हाँ जल्दी चलो, कैसा खतरनाक एक्सीडेंट हुआ है, इसकी तो शक्ल भी पहचानने में नहीं आ रही है। वरुण का बेहद खतरनाक ट्रक से एक्सीडेंट हो चुका था। उसकी गाड़ी तहस नहस हो गई थी और बहुत सारे लोग जल्दी से उसे एक अस्पताल लेकर गए, लेकिन सभी की कोशिश नाकाम हो गई क्योंकि वरुण जा चुका था। जब यह खबर साक्षी और तीनों सास को लगी तो वो बहुत ज़्यादा रोई। सभी विधियों से वरुण का अंतिम संस्कार हुआ और कुछ दिनों बाद।
अरे सब्ज़ी वाले भैया, ये बैंगन कैसे दिए हैं? ये दो रुपए किलो। मैंने आपसे नहीं पूछा है, मैं तो मज़ाक कर रही थी। वैसे दीपाली जी, अब इकलौते बेटे की जाने की वजह से आपको ये एक एक रुपए वाली ही सब्ज़ियाँ खानी होंगी। हम क्या खाएँगे इसकी चिंता आपको करने की ज़रूरत नहीं है। हम्म, आपने सही कहा। वैसे अब किसका नंबर लगने वाला है? आपकी बहू अब किसको निकलेगी?
उस औरत के ये पूछते ही दीपाली ने उसे घूर कर देखा।
अरे अरे, आप कितना ही घूर लीजिए, आपकी आंखें मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगी, लेकिन अपनी मनहूस बहू को घर में ही रखना। शादी के पहले अपनी माँ को खाकर आई थी, शादी के बाद पति को खा लिया, अब पता नहीं अगला कौन होगा, कहीं आपकी ही तो बारी नहीं है। अपना मुंह बंद रख दो, दो कौड़ी की सोच की औरत, तेरी उम्र मुझसे आधी है, लेकिन सोच देख सौ साल के बुड्ढों सी भी बुरी है। तू जाकर अपने दिमाग का इलाज करवा, मेरी बहू क्या है क्या नहीं ये मैं अच्छे से जानती हूँ।
दीपाली ऐसे बोलती हुई उस औरत के पास से आ गई। बाहर के लोग बेचारी साक्षी को मनहूसी मनहूस बोलने पर थे, लेकिन तीनों सास उन सभी की बातों को एक तरफ रखते हुए अपनी बहू की पूरी पूरी हिमायत लेती थी और उसका साथ देती थी और प्रेगनेंसी में उसका काफी ख्याल भी रखती थी।
ले बहू दलिया खा, तेरे लिए अच्छा रहेगा। शुक्रिया माँ। क्या हुआ? माँ दुनिया मुझे गलत बोल रही है, अब तो मुझे भी यही लगता है कि मैं एक काला साया हूँ, लेकिन आप लोग मुझे हमेशा अच्छा महसूस करवाती हो। पागल है तू, बेकार की बातें क्यों सोच रही है? तू हमारे लिए जो कल थी वही आज है, फर्क नहीं पड़ता जमाना क्या कहता है, समझी? इसलिए बिल्कुल इस दुनिया की बात सुनने की जरूरत नहीं है।
निरंजना ने साक्षी को हिम्मत दी और उसे अच्छा महसूस करवाया। ऐसे ही एक दिन एक औरत मेघा से मिलने आई।
कहाँ है मेघा? अरे आप आइए आइए। नहीं बस आ नहीं रही हूँ, ये बता तेरी बहू कहाँ है? साक्षी वो तो कमरे में है। चल अच्छा है। क्यों, क्या बात थी? मैं नहीं चाहती थी कि तेरी मनहूस बहू का साया मुझे छुए। मेघा तू भी उससे दूरी बनाकर रखना, वो क्या है ना। बस बहुत हुआ, अगर एक शब्द भी तूने मेरी बच्ची के बारे में बोला ना तो मैं भूल जाऊंगी कि हमारे बीच में कोई रिश्ता भी है। तुझे क्या हुआ? तू सब शगुनी लड़की की इतनी तारीफ क्यों कर रही है? अभी भी आंखें नहीं खुली क्या? जब तुम में से भी वो किसी को खा जाएगी क्या, जब अकल आएगी? चुप हो जा, मैं अभी भी बोल रही हूँ, वरना तू जानती नहीं है कि मैं क्या कर सकती हूँ। जा दफा हो जा यहाँ से। मनहूस मेरी बहू नहीं, तुम जैसी औरतें हो जो दूसरी औरत को मनहूस बताती हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें।
मेघा ने उस औरत को भी बहुत बातें सुनाई और वो उसे वहां से भगा दिया। तीनों सास अपनी बहू के लिए ऐसे ही हमेशा खड़ी रहती थी। देखते ही देखते ऐसे ही समय बीत गया और साक्षी ने एक बहुत ही सुंदर बेटे को जन्म दिया। इतने दिनों के बाद अब लोगों का मुंह भी बंद हो चुका था।
कितना प्यारा पोता है मेरा, ये हमारे वरुण की परछाई, उसकी आखिरी निशानी है। बहू जुग जुग जी।
तीनों सास अपने पोते की दुनिया में आने की वजह से बहुत खुश थीं। अब साक्षी को बाहर कोई कुछ नहीं बोलता था, क्योंकि उसकी तीनों सास जो उसके लिए ढाल बनकर हमेशा खड़ी रहती थी और अब सब कुछ ठीक हो चुका था।